नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे BPH यानी Benign Prostatic Hyperplasia के क्या सिम्टम हैं, उन्हें कैसे टेस्ट से पहचाना जाता है, इसके क्या risk factors हैं, इसके Treatment क्या है और इससे कैसे हम बच सकते हैं। प्रोस्टेट एक छोटा सा ऑर्गन है जो male urinary bladder के जस्ट नीचे होता है और इसका मेन पर्पस है semen के अंदर कुछ secretions प्रोड्यूस करना। लेकिन जैसे जैसे मेल्स की एज बढ़ती है इसका साइज़ भी बढ़ता जाता है और old age में जाकर अगर इसका साइज़ इतना बड़ा हो जाए तो male urethra के ऊपर ये प्रेशर डालता है और उससे यूरिन का बाहर आना मुश्किल हो जाता है और इससे ही ये सारे सिम्टम होते हैं जो BPH में देखने को मिलते हैं। सो किन पेशेंट में इसका रिस्क ज़्यादा है? वो लोग जिनकी एज 50 ईयर्स से ज़्यादा है उनमें रिस्क ज़्यादा है और विद एज इसका रिस्क और भी बढ़ता जाता है। जिन पेशेंट्स में BPH की हिस्ट्री रही है यानी उनके फादर्स को अगर ये प्रॉब्लम था तो उनमें भी रिस्क ज़्यादा है। जिनका वेट ज़्यादा है यानी कि ओबीज हैं या जो एक्टिव नहीं रहते और जिन्हें इरेक्टाइल डिसफंक्शन है उन सब में इसका रिस्क नॉर्मल पॉपुलेशन से ज़्यादा रहता है। इसके Symptoms क्या हैं? पेशेंट फील कर सकते हैं कि उनको incomplete evacuation हुई है यानी कि उन्होंने यूरिन पास किया है फिर भी प्रॉपरली यूरिन पास नहीं हुआ। यूरिन बार बार पास करना पड़ता है यानी कि उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। खास तौर पर रात को बार बार उठकर यूरिन पास करना पड़ता है। यूरिन की अर्जेंसी बढ़ जाती है यानी कि जैसे ही आपको यूरिन की फीलिंग आती है आप रोक नहीं पाते और इमीडिएटली टॉयलेट जाना पड़ता है। यूरिन का जो फ्लो है वो वीक हो सकता है यानी कि उसकी स्ट्रीम पहले से कम हो सकती है। यूरिन पास करने में स्ट्रेनिंग हो सकती है यानी कि आपको ज़्यादा जोर लगाना पड़ सकता है यूरिन पास करने में, और इंटरमिटेंसी हो सकती है यानी कि बीच में यूरिन रुक सकता है और फिर से फ्लो स्टार्ट हो सकता है और ये ऐसा भी सिम्टम देखने को मिल सकता है। इसको डायग्नोज कैसे करते हैं? बहुत सारे क्राइटेरिया हैं, जैसे आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपकी प्रॉपर हिस्ट्री लेंगे, उससे भी उन्हें आइडिया लगता है कि आप शायद BPH के शिकार हैं। फिजिकल एग्जामिनेशन यानी कि वो आपको देकर एक रेक्टल एग्जामिनेशन से प्रोस्टेट को फील कर सकते हैं और उससे भी एक आइडिया लग सकता है प्रोस्टेट का साइज क्या है, उसका टेक्सचर कैसा है, और उससे डॉक्टर्स को हिंट मिलता है कि शायद आप BPH के शिकार हैं। इसके बाद कुछ टेस्ट किए जा सकते हैं यानी कि यूरिन का टेस्ट कर सकते हैं, पोस्ट रेजिडुअल वॉल्यूम यानी कि जब आपने यूरिन पास कर लिया उसके बाद ब्लैडर में कितना यूरिन रह गया वो अल्ट्रासाउंड से देखा जा सकता है। यूरोफ्लोमेट्री में यूरिन के पास होने का जो पैटर्न है उसे स्टडी किया जाता है और यूरोडायनेमिक स्टडीज़ में ब्लैडर के अंदर का प्रेशर भी स्टडी किया जा सकता है। स्कैन्स के अंदर एक सिंपल अल्ट्रासाउंड से या सिस्टोस्कोपी से या इवन कुछ कंडीशन जिसमें कि डाउट रहता है सीटी स्कैन या एमआरआई भी डॉक्टर्स करवाकर इसका प्रॉपर डायग्नोसिस बना सकते हैं। ब्लड टेस्ट के अंदर पीएसए यानी प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है जो कि मार्कर है कि बाय चांस आपको प्रोस्टेट का कैंसर तो नहीं, तो इसके लिए भी ये टेस्ट बहुत कॉमनली करवाया जाता है। BPH को मैनेज कैसे करते हैं? एक बार इसका डायग्नोसिस बन गया तो ज़्यादातर केसेस में अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है यानी कि यूरिन आपका कंप्लीटली रुक नहीं गया है, then doctors आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं प्रोवाइडेड कि कैंसर का रिस्क रूल आउट कर दिया गया हो। कई तरह की दवाइयाँ हैं, एक एक करके मेडिसिन स्टार्ट की जाती हैं और अगर ऐसा लगे कि दवाइयों से आपका लाइफ ठीक चल रही है, यूरिन का फ्लो ठीक आ रहा है, तो हम जस्ट मॉनिटर कर सकते हैं और जितने साल मेडिसिन के साथ निकाले जा सकते हैं उतना टाइम निकाला जाता है। और ऑपरेशन तभी सजेस्ट करते हैं जब दवाइयों की वजह से आपकी लाइफ दवाइयाँ लेने के बावजूद भी प्रॉपरली ना चल पा रही हो, यानी कि आपके सिम्टम ठीक नहीं हुए या कोई Complication आ रही हो, जैसे कि बार बार इन्फेक्शन होना। कौन कौन से ऑपरेशन करवाए जा सकते हैं? मोस्ट कॉमनली TURP यानी कि trans urethral resection of prostate किया जाता है, जिसमें कि यूरिन के रास्ते से ही एक कैमरा और कुछ इंस्ट्रूमेंट्स पास कर कर हम ये प्रोस्टेट को धीरे धीरे इसके चिप्स बनाकर इसे यूरिन के रास्ते बाहर निकाल लेते हैं। ये बहुत कॉमनली परफॉर्म प्रोसीजर है। मोनोपोलर और बाइपोलर दोनों मेथड से किया जा सकता है। पेशेंट एक या दो दिन में घर चले जाते हैं और कुछ दिनों में ही यूरिन का जो पाइप है उसे निकाल दिया जाता है। इसका रिजल्ट इमीडिएटली देखने को मिलता है। यूरिन का जो रास्ता सिकड़ गया था वो इमीडिएटली बढ़ जाता है और यूरिन का जो फ्लो है वो नॉर्मल हो जाता है। इसके अलावा कई तरह की लेज़र्स हैं, जैसे कि हॉल्मियम लेज़र इन्यूक्लिएशन, होलैप, जिसमें लेज़र के थ्रू प्रोस्टेट का जो टिश्यू है उसे इवेपोरेट कर दिया जाता है और इससे भी यूरिन पास करने में इवेंचुअली मदद मिलती है। ओपन सर्जरी आजकल बहुत रेयर है। ओपन सर्जरी में यूरिनरी ब्लैडर के थ्रू जाकर प्रोस्टेट को रिमूव किया जाता था, लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है ओपन सर्जरी अब बहुत रेयर केसेस में की जाती है। इस कंडीशन को प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं? इसका कोई भी ठोस प्रिवेंशन का मेथड नहीं है। फिर भी एक अच्छी लाइफस्टाइल रखिए, अपना वेट नॉर्मल मेंटेन कीजिए, डाइट अच्छी रखिए, अपनी blood sugar, blood pressure, cholesterol सबको अंडर चेक रखिए और कोई भी और क्रॉनिक कंडीशन है तो उसको भी अपने अंडर कंट्रोल में रखिए। आई होप कि ये वीडियो देखकर आपको Benign Prostatic Hyperplasia यानी कि BPH के बारे में आइडिया लगा होगा और अगर आप या आपके अराउंड कोई इससे पीड़ित है तो आप अच्छे से उसका इलाज करवा पाएंगे।
अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो kindly like, share and subscribe and we wish you a very healthy life. Thank you.